फिर कल क्राइम ब्रांच ने मितुल तरवेदी को अपने चोक बजार आफिस में बुलाया था आज ये एस्टेबिलिश हो गया है और उसने कनफेस भी किया है कि उसने जो ये लेटर बनाया है ये फेक है वो ये लेटर इसलिए बनाया है वो ट्यूशन क्लासिस पढ़ाता है उसको लगा कि है मैं अगर ऐसा लेटर जो चिल्डन है उनके पेरेंट्स को दिखाऊँगा तो उससे उनके और ज़्यादा बच्चे पढ़ने आईगा गुजरात की सूरत पुलीस ने एक फरजी साइंटिस्ट को गिरफतार किया है ये फरजी साइंटिस्ट पिछले कई सालों से लोगों को बताता आ रहा था कि ये कोई आम नहीं बलकि एक स्पेस साइंटिस्ट है और ये कहीं छोटी मूटी जगा नहीं बलकि भारत की स्पेस इसरो और अमेरिका की स्पेस एजनसी नासा के लिए काम करता है अपने इसी फरजी पहचान से इसने मीडिया में कई इंटर्व्यू दिये और हाल ही में इसने ये दावा किया कि इसी ने चंद्रयान 3 के लेंडर मॉड्यूल को डिजाइन किया है इस फरजी इसरो कोपन्त संपर्क किया गया और इसरो के दरफ से एक प्रात्मिक ऐसा निवेदर मिला कि यह जो लेटर बनाए गया है वो एक फेक है उनकी तरफ से ऐसा कोई लेटर इशू नहीं किया गया और एक डिटेल रिप्लाई वो कुछ इस दिनों में हमें देंगे फिर कल प्राइम ब्रांच ने मितिल तरवेदी को अपने चोक बजार ऑफिस में बुलाया था और पूछ काफी डिटेल पूछ पर उसकी की गए आज यह एस्टेबिश हो गया है और उसने कंफेस भी किया है कि उसने जो यह लेटर बनाया है यह फेक है वो यह लेटर इसलिए बनाया है वो टूशन क्लासी पढ़ाता है उसको लगा कि है मैं अगर ऐसा लेटर जो चिल्डन है उनके पेरेंट्स को दिखाऊंगा तो उससे उनके और ज्यादा बच्चे पढ़ने आई इसको ध्यान में लेके क्राइम ब्रांच में आइपीसी 465, 468, 471, 419 के तहद मुक इसको कुछी समय में इसको अरेश्ट करेगी और फिर आगे की कारवाई के रहे जानकारी के मताबिक मितुल तृवेदी सूरत में टूशन क्लास चलाता है और इसने पुलीस को बताया कि इसने इसरों में स्पेस साइंटिस्ट होने का जूटा दावा इसले किया ताकि इसकी इसकी फरजी दावा करता आ रहा था कि इसने चंद्रयान टू में भी एहम भूमिता दिवाई थी। पुलीस ने अब इस फरजी साइंटिस्ट के खिलाफ आई पिसी की कई धाराओं के तहत F.I.R. दर्च की है जिन में धोकादड़ी, जाल साजी, जाली दस्तावेजों को वास्तिविक रूप में इस्तेमाल करना आदी धाराएं शामिल हैं। यह मामला सामने आने के बाहर सोचिल मीडिया पर ऐसे कई स्क्रीन शॉट भी वाइरल हुए, जिन में मितुल त्रिवेदी खुद को इसरो का साइंटिस्ट बताकर इंटर्व्यू दे रहा है, वर्क्श